हेलो, नमस्कार, जय हिंद। मैं विपिन लक्ष्य द एग्जाम्स के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करते हैं। साथियों, आज की इस वीडियो में हम आरक्षित वन एवं संरक्षित वन, जो कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित वन दरोगा की मुख्य परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथियों, आरक्षित वन एवं संरक्षित वन, यह जो टॉपिक है हम इसका ए टू जेड डिस्कस करेंगे। जितना भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितना भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं मैं इस वीडियो में इन सभी चीज़ों को डिस्कस करूंगा आपके साथ। तो साथियों, प्रारंभ करते हैं आज का यह सेशन। साथियों, भारतीय वन अधिनियम 1927 किसी क्षेत्र को आरक्षित वन, संरक्षित वन और ग्राम वन घोषित करने के लिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया के बारे में प्रावधान करता है। सरकार ने वनों को निम्नलिखित श्रेणियों में विभाजित किया है। सबसे पहले आरक्षित वन। जैसे आरक्षित वन सबसे अधिक प्रतिबंधित वन है और किसी भी वन भूमि या बंजर भूमि जो कि सरकार की संपत्ति है पर राज्य सरकार द्वारा गठित किए जाते हैं। आरक्षित वनों में किसी वन अधिकारी द्वारा विशेष रूप से अनुमति के बिना स्थानीय लोगों की आवाजाही निषिद्ध है। वनों की भूमि अधिकार, जो आरक्षित वन है इनके जो भूमि अधिकार हैं जिन्हें आरक्षित वन या संरक्षित वन घोषित किया गया है, आमतौर पर भारत सरकार के स्वामित्व में है। भारत के राष्ट्रीय उद्यानों या भारत के वन्य जीव अभयारण्यों के विपरीत आरक्षित वन और संरक्षित वन संबंधित राज्य सरकारों द्वारा घोषित किए जाते हैं। वर्तमान में आरक्षित वन और संरक्षित वन एक महत्वपूर्ण तरीके से भिन्न है। आरक्षित वनों में शिकार, चराई आदि जैसी सभी गतिविधियों के अधिकारों पर प्रतिबंध है जब तक कि विशिष्ट आदेश जारी नहीं किए जाते हैं। संरक्षित क्षेत्रों में शिकार और चराई जैसी गतिविधियों के लिए अधिकार कभी-कभी जंगल के किनारे जो वन संसाधनों या उत्पादों से आंशिक या पूरी तरह अपनी आजीविका को बनाए रखने पर रहने वाले जो समुदाय हैं उनके लिए दिया जाता है। साथियों, संरक्षित वन की अगर हम बात करें तो संरक्षित वन राज्य सरकार को आरक्षित भूमि के अलावा किसी भी भूमि का गठन करने का अधिकार है जिस पर सरकार का मालिकाना अधिकार है और ऐसे वनों के उपयोग सम-, के संबंध में नियम जारी करने की शक्ति भी है। इस शक्ति का उपयोग ऐसे वृक्षों जिनकी लकड़ी फल या अन्य गैर लकड़ी उत्पादों में राजस्व बढ़ाने की क्षमता है पर राज्य का नियंत्रण स्थापित करने के लिए किया गया है। अब बात करेंगे साथियों हम ग्राम वन की।
ग्राम वन वे वन हैं जिनके संबंध में राज्य सरकार किसी भी ग्राम समुदाय को किसी भूमि पर या आरक्षित वन के रूप में सूचीबद्ध भूमि के संबंध में सरकार के अधिकार सौंप सकती है। संरक्षित वन दो प्रकार के होते हैं, सीमांकित संरक्षित वन और असंबद्ध संरक्षित वन। इस आधार पर कि क्या वन की सीमाएँ औपचारिक अधिसूचना द्वारा निर्दिष्ट की गई हैं अथवा नहीं। सामान्यतया संरक्षित वनों को वन्य जीव अभयारण्यों में परिवर्तित किया जाता है, जिसने, जिससे प्रत्येक श्रेणी को उच्च स्तर की सुरक्षा और सरकारी फंड प्राप्त होता है। उदाहरण के लिए सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान को वर्ष 1955 में एक आरक्षित वन घोषित किया गया था, जिसे वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में एक वन्य जीव अभयारण्य घोषित कर दिया गया तथा वर्ष 1978 में इसे टाइगर रिजर्व बना दिया गया। साथियों, सरिस्का उन्नीस सौ बानवे एक राष्ट्रीय उद्यान बन गया। हालाँकि इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित करने के लिए प्राथमिक अधिसूचना थी उन्नीस सौ बयासी की शुरुआत में जारी किया गया था। यह जो अधिसूचना थी वह उन्नीस सौ बयासी की शुरुआत में जारी की गई थी। संरक्षित वन भारतीय वन अधिनियम या राज्य वन अधिनियम के प्रावधानों के तहत अधिसूचित भूमि का एक क्षेत्र का द्रव्यमान है जिसमें सीमित स्तर की सुरक्षा होती है। साथियों, संरक्षित वनों में सभी गतिविधियों की अनुमति है जब तक कि यह निषिद्ध ना हो। संरक्षित वन भूमि का एक क्षेत्र या द्रव्यमान है जो एक आरक्षित वन है और जिस पर सरकार के पास संपत्ति के अधिकार हैं, जिसे राज्य सरकार द्वारा भारतीय वन अधिनियम 1927 की धारा 29 के प्रावधानों के तहत घोषित किया गया है। साथियों, वनों का वर्गीकरण, वनों के वर्गीकरण के निम्नलिखित आधार हैं। प्रशासन के आधार पर, इस आधार पर वनों को निम्न तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। सुरक्षित वन, सबसे पहला जो है वह है सुरक्षित वन। सुरक्षित वन इस प्रकार के वनों में आम आदमी का प्रवेश वर्जित है। जो सुरक्षित वन है इस प्रकार के वनों में आम आदमी का प्रवेश वर्जित है। साथ साथ लकड़ी इकट्ठा करने और पशुचारण का भी वर्जन रहता है। इस तरह के वन सरकार के सीधे देखरेख में रहते हैं। देश में पचपन दशमलव उनसठ फीसद, उनसठ प्रतिशत वन क्षेत्र इस वर्ग में आते हैं। दूसरा है संरक्षित वन। संरक्षित वन भारत में इस प्रकार के वन सत्ताईस दशमलव उनतालीस प्रतिशत क्षेत्र में है।
इस प्रकार के वनों की देखरेख सरकार द्वारा होती है। इस वन में स्थानीय लोगों को बिना नुकसान पहुंचाए जलाऊ लकड़ी इकट्ठा करने और मवेशियों को चराने की अनुमति होती है किनमें? संरक्षित वनों में। साथियों, अब हम बात करेंगे अवर्गीकृत वन। देश के सत्रह दशमलव जीरो दो प्रतिशत वन क्षेत्र पर इनका विस्तार है। इस वर्ग के वनों में वृक्षों को काटने और पशुचारण का कोई प्रतिबंध नहीं है। साथियों, अब बात करेंगे हम भारतीय संविधान के आधार पर वनों का वर्गीकरण। इस आधार पर वनों को उनके स्वामित्व, प्रशासन एवं प्रबंधन की दृष्टि से तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है राजकीय वन। इस प्रकार के वन केंद्र और राज्य सरकार के नियंत्रण में पूर्ण रूप से होते हैं। इसके अंतर्गत देश के लगभग सभी महत्वपूर्ण वन आते हैं। इसका विस्तार लगभग तिरानवे दशमलव आठ प्रतिशत वन क्षेत्र पर है। दूसरा जो है वह है वाणिज्यिक वन। वाणिज्यिक वन देश के कुल वन क्षेत्र का लगभग चार दशमलव नौ प्रतिशत भाग इस वर्ग के अंतर्गत आता है। साथियों, इन वनों का स्वामित्व यानी कि वाणिज्यिक वनों का स्वामित्व और प्रशासन स्थानीय निकायों जैसे कि नगर निगम, नगर बोर्ड, शहरी प्रदेश, जिला बोर्ड तथा ग्रामीण पंचायतें जो होती हैं उनको होता है, इनके अधीन रहता है। निजी वन, साथियों जो अगला है तीसरा हमारा टाइप वह है निजी वन। यह वन क्षेत्र देश के कुल वन प्रदेश का एक वन प्रदेश का एक प्रतिशत भाग है। इन वनों का स्वामित्व व्यक्तिगत लोगों के हाथ में होता है। साथियों, अब हम व्यापारिक आधार पर वनों का वर्गीकरण देखेंगे। तो व्यापारिक आधार पर, इस आधार पर भारतीय वनों को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। विपन्न विपन्न वन वह वन होते हैं, इस वर्ग का क्षेत्र देश के लगभग बयासी प्रतिशत भाग पर है। इन वनों में आवागमन जो होता है वह सुगम होता है, उसको हम विपन्न वन कहते हैं। साथियों, अविपन्न वन, इस तरह के वन ऊंचे पर्वतीय प्रदेशों में स्थित होते हैं, जो देश का लगभग 18 प्रतिशत वन इस वर्ग के अंतर्गत आता है। साथियों, गठन अथवा बनावट के आधार पर हम वनों का वर्गीकरण पढ़ेंगे। तो साथियों, इस आधार पर यानी कि गठन अथवा बनावट के आधार पर भारतीय वनों को दो वर्गों में बांटा गया है। पहला है शंकुधारी वन। ये शंकुधारी वन जो होते हैं वह शीतोष्ण वन देश के लगभग छह दशमलव पाँच प्रतिशत वन प्रदेश में विस्तीर्ण है। यानी कि जो शंकुधारी वन है ये शीतोष्ण वन होते हैं, जो कि देश के लगभग छह दशमलव पाँच प्रतिशत वन प्रदेश में विस्तीर्ण है।
साथियों, जो हमारा इसका दूसरा वर्गीकरण है चौड़ी पत्ती वाले वन। तो ये जो चौड़ी पत्ती के वन होते हैं वह वन मैदानी पठारों और पर्वतीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। ये उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण मानसूनी वन है जो देश के चौरानबे प्रतिशत वन क्षेत्र इस वर्ग के अंतर्गत आता है। अब साथियों हम बात करेंगे उपयोगिता के आधार पर वनों का वर्गीकरण। तो इस आधार पर भारतीय वनों को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। उपयोगी वन देश के पहला जो है वह है उपयोगी वन, जो कि देश के अट्ठावन प्रतिशत वन इस वर्ग के अंतर्गत आते हैं। अब साथियों जो दूसरा इसका टाइप है वह है संभाव्य उपयोगी वन, यानी कि संभाव्य उपयोगी वन देश का 20 प्रतिशत वन, जो भारत का 20 प्रतिशत वन क्षेत्र है वह संभाव्य उपयोगी वन के अंतर्गत आता है। विभिन्न वन समूह, अब साथियों हम विभिन्न वन समूहों की चर्चा करेंगे। तो साथियों सबसे पहला समूह है समूह एक, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन। दूसरा समूह है उष्णकटिबंधीय अर्ध आर्द्र सदाबहार वन। समूह तीसरा जो है वह है उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन। समूह चार में तटीय एवं ज्वारीय वन। समूह पाँच उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। समूह छः उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन। समूह सात उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन। समूह आठ उपोष्णकटिबंधीय चौड़ी पत्ती युक्त पर्वतीय वन। समूह नौ उपोष्णकटिबंधीय कोणधारी वन। समूह दस उपोष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन। समूह ग्यारह माउंटेन आर्द्र समशीतोष्ण वन। समूह बारह हिमालयी हिमालयी नम समशीतोष्ण वन। समूह तेरह हिमालयी शुष्क समशीतोष्ण वन। समूह चौदह, पंद्रह और सोलह इसमें हम उप अल्पाइन एवं अल्पाइन वन वनों का वर्गीकरण पढ़ते हैं। साथियों समूह सोलह जो है वह प्लांटेशन या जी ओ एफ और समूह सत्रह में हम G L D F type group को पढ़ते हैं। तो साथियों यह था हमारा वनों का वर्गीकरण। तो साथियों तीन सर्वाधिक प्रतिशतता वाले वन, साथियों हम जो वनों का प्रकार है उनमें सर्वाधिक प्रतिशतता वाले तीन जो वन है उनकी चर्चा करते हैं। तो सबसे अधिक जो वनों का प्रतिशत है वह है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, जो कि चालीस दशमलव छियासी प्रतिशत भूभाग पर है। साथियों उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन जिनका स्थान दूसरा है जो कि सत्रह दशमलव पैंसठ प्रतिशत है। कुल भारत में जो वन है उसका सत्रह दशमलव पैंसठ प्रतिशत वन उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन है। और तीसरा स्थान है उष्णकटिबंधीय अर्ध आर्द्र सदाबहार वन का, जिनका प्रतिशत लगभग नौ दशमलव सत्ताईस प्रतिशत है।
अब साथियों हम बात करेंगे तीन सबसे कम प्रतिशत प्रतिशतता वाले वन, है ना। इसमें सबसे पहला जो स्थान है सबसे कम उपोष्ण कटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन, जिनका प्रतिशत जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत है। उष्ण कटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन, जिनका प्रतिशत जीरो दशमलव एक दो यानी कि बारह प्रतिशत, जीरो दशमलव बारह प्रतिशत। और तीसरा उप उप अल्पाइन एवं अल्पाइन वन, जिनका प्रतिशत जो है वह जीरो दशमलव सैंतालीस प्रतिशत है। तो इस प्रकार से हमने आज यह इस वीडियो में हमने डिस्कस किया आरक्षित वन एवं संरक्षित वन, इसके अंतर्गत आने वाले जितने भी सब टॉपिक्स थे या इम्पोर्टेंट फैक्ट्स पॉइंट्स थे, मैंने उनको आपके साथ डिस्कस किया। इस एग्जाम में अगर क्वेश्चन कहीं से बनेगा तो जितना मैंने बना बताया है आपको, जितना मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, इस कंटेंट से बाहर आपको एक भी फैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो साथियों अगर आपको यह हमारा कंटेंट अच्छा लगे, हमारा वीडियो अच्छा लगे, हमारा इनिशिएटिव अच्छा लगे, तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल लक्ष्य द एग्जाम्स को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने दोस्तों में हमारे चैनल को शेयर कीजिए और हमारे वीडियोज़ को लाइक कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।